नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम हिंदू धर्म की एक आकर्षक और रहस्यमयी अवधारणा के बारे में बात करेंगे, यमदूत। जैसा कि हम जानते हैं, हिंदू धर्म में यम को मृत्यु का देवता माना जाता है। कहा जाता है कि यमदूत यमराज के दूत हैं जो मृत्यु के समय मानव की आत्मा को यमलोक तक ले जाते हैं। आइए यमदूतों के बारे में विस्तार से जानें और साथ ही अजामिल की रोचक कथा को भी समझें।
हिंदू शास्त्रों के अनुसार जब एक मनुष्य का सांसारिक जीवन समाप्त होने वाला होता है, तब मृत्यु के देवता यमराज अपने दूतों यानी कि यमदूतों को उस व्यक्ति की आत्मा को लेने के लिए भेजते हैं। यमदूत एक डरावने रूप में वर्णित किए गए हैं, जिनका मुख्य कार्य मृत व्यक्ति की आत्मा को नरक या यमलोक तक पहुंचाना होता है। कहा जाता है कि यमदूत केवल उन्हीं लोगों के सामने प्रकट होते हैं जिन्होंने मोक्ष प्राप्त नहीं किया है।
यमदूतों की अवधारणा को बेहतर ढंग से समझने के लिए अजामिल की दिलचस्प कहानी पर ध्यान देना जरूरी है। अजामिल एक ब्राह्मण था, लेकिन लालच और वासना के वशीभूत होकर उसने अपना पूरा जीवन पाप कर्मों में बिताया। किसी भी तरह के धर्म या ईश्वर में उसकी आस्था नहीं थी। जब उसका मृत्यु का समय आया, यमदूत उसकी मृत्युशैया के पास पहुंच गए। अजामिल को एहसास हुआ कि उसका अंत समय आ गया है। वो बहुत भयभीत था। मृत्यु से पहले उसने अपने सबसे प्रिय पुत्र नारायण को मदद के लिए पुकारा। नारायण के नाम के उच्चारण मात्र से भगवान विष्णु के दूत विष्णुदूत वहां प्रकट हुए और अजामिल को यमदूतों की गिरफ्त से मुक्त कर लिया।
नारायण को पुकारने के कारण अजामिल की रक्षा करने के लिए विष्णुदूतों का आना यमदूतों और विष्णुदूतों के बीच विवाद का विषय बन गया। यह मामला यमराज के सामने लाया गया। अजामिल की कहानी सुनने के बाद यमराज ने घोषणा की कि विष्णुदूत सही थे और यमदूतों को अजामिल को ले जाने का कोई अधिकार नहीं। यमदूतों ने भी भगवान विष्णु की महिमा का गुणगान किया और इस घटना के बाद ऐसी मान्यता है कि यमदूत वैष्णवों, भगवान विष्णु के भक्तों से दूर रहते हैं या कम से कम उन्हें यमलोक के बजाय सीधे श्री विष्णु के धाम वैकुंठ ले जाते हैं।
विभिन्न पुराणों और ग्रंथों में यमदूतों के स्वरूप का विस्तृत वर्णन मिलता है। यह वर्णन किसी भी व्यक्ति के मन में भय पैदा करने के लिए काफी है। कहा जाता है कि यमदूतों की आंखें आग की तरह लाल होती हैं, उनका शरीर विशालकाय और काले रंग का होता है, उनके दांत नुकीले होते हैं और हाथों में वे अक्सर तरह-तरह के डरावने हथियार लिए रहते हैं, जिसका प्रयोग वो अधर्मी आत्माओं को दंड देने के लिए करते हैं।
हिंदू धर्म में यमदूतों को न केवल आत्माओं को यमलोक तक ले जाने वाला बताया गया है, बल्कि उन्हें अधर्मी आत्माओं को दंड देने का काम भी सौंपा गया है। गरुड़ पुराण में यमलोक में दिए जाने वाले दंडों का विस्तार से वर्णन मिलता है।
जैसे कि पापी आत्माओं को आग में जलाना, उबलते तेल में फेंकना या कांटों और नुकीले शूलों पर लटका देना। ये कहना गलत नहीं होगा कि यमदूतों की ही वजह से नर्क या यमलोक का विचार ही इतना भयानक है।
अजामिल की कथा एक महत्वपूर्ण संदेश देती है, भगवान के नाम का सच्चे हृदय से लिया गया एक भी उच्चारण हमें यमदूतों के भय से मुक्ति दिला सकता है। हिंदू धर्म में मोक्ष को मुक्ति या जीवन मृत्यु के चक्र से स्वतंत्रता के रूप में वर्णित किया गया है। जो लोग धार्मिकता और भक्ति के पथ पर चलते हैं तथा जिन्होंने मोक्ष प्राप्त किया है, उन्हें यमदूतों और यमलोक के भय से मुक्ति मिल जाती है। ऐसी आत्माओं को स्वर्ग या फिर भगवान विष्णु के धाम वैकुंठ में स्थान मिलता है।
दोस्तों, मैं आशा करता हूँ यमदूतों के बारे में ये जानकारी आपको रोचक लगी होगी। अजामिल की कथा हमें याद दिलाती है कि धर्म के मार्ग पर चलना और हमेशा सत्कर्म करना कितना महत्वपूर्ण है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और comment करके हमें अपने विचार जरूर बताएं। अपने चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि हम और भी ऐसी दिलचस्प जानकारी आपके साथ साझा कर सकें।